नमस्कार दोस्तों, इसमें हम एक एमसीक्यू वाला क्वेश्चन लेंगे और उसकी व्याख्या करके हम इसका अध्ययन करेंगे। तो प्रश्न देखते हैं पहले, चर्चा में रहा अगस्त क्रांति दिवस। क्या अगस्त क्रांति दिवस कौन से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित? क्या अगस्त क्रांति दिवस कौन से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित? चार ऑप्शन है, स्वदेशी आंदोलन, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन या BharatChhodoAndolan. तो बताना है अगस्त क्रांति। तो पहले इसकी हम व्याख्या देख लेते हैं, अगस्त क्रांति क्या है। आठ अगस्त को, क्या कब? आठ अगस्त को अगस्त क्रांति हुई थी। आठ अगस्त को अगस्त क्रांति हुई थी ग्वालियर टैंक बॉम्बे के अंदर में। आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ग्वालियर टैंक बॉम्बे के अंदर में BharatChhodoAndolan की शुरुआत हुई थी, उसको नींव डाली गई थी। गांधी जी इसी समय BharatChhodoAndolan के समय में करो या मरो का नारा दिया था। करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने दिया था। और कब दिया था ये? ये BharatChhodoAndolan का जब आगाज हो गया था, कब? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को जब BharatChhodoAndolan का आगाज हो गया था ग्वालियर टैंक बॉम्बे में, तो उसी समय गांधी जी ने जो है करो या मरो का नारा दिया था। कब दिया था? तो आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को दिया था, करो या मरो का नारा दिया था। और BharatChhodoAndolan की आगाज़ कब हो गई थी? तो आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस के अंदर में ग्वालियर टैंक बॉम्बे से इसकी शुरुआत हो गई थी। अगस्त क्रांति दिवस कब मनाया जाता है? तो आठ तारीख को। कब? आठ अगस्त को मनाया जाता है अगस्त क्रांति दिवस। हर साल अगस्त क्रांति दिवस कब मनाते हैं? आठ अगस्त के अंदर में मनाते हैं। आंदोलन की शुरुआत, जो BharatChhodoAndolan की शुरुआत कब हुई थी? नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस। नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को BharatChhodoAndolan की शुरुआत हुई थी, QuitIndiaMovement की शुरुआत हो गई थी नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में। लेकिन आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस, ध्यान रखें, आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को माना जाता है क्या? अगस्त क्रांति, जिसमें ग्वालियर टैंक बॉम्बे के अंदर में जो है घोषणा की गई थी कि BharatChhodoAndolan की शुरुआत की जाएगी। लेकिन इसकी आंदोलन की शुरुआत नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस से शुरू हुई थी। इसका प्रस्ताव कब लाया गया था? तो ये देखें, BharatChhodoAndolan का कांग्रेस में प्रस्ताव कब लाया गया था? तो वर्धा प्रस्ताव। क्या वर्धा प्रस्ताव किससे संबंधित है? तो BharatChhodoAndolan, quit India movement, Q I M, quit India movement से संबंधित है। वर्धा प्रस्ताव उन्नीस सौ बयालीस किससे संबंधित है? तो वर्धा प्रस्ताव उन्नीस सौ बयालीस, कांग्रेस का वर्धा प्रस्ताव उन्नीस सौ बयालीस जो है वो QuitIndiaMovement, भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। अगस्त क्रांति किससे संबंधित है? तो वो QuitIndiaMovement यानी कि भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। BharatChhodoAndolan ये कांग्रेस के वर्धा प्रस्ताव उन्नीस सौ बयालीस में पास हुआ था। नौ अगस्त, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस के अंदर में, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस के अंदर में, जैसे नौ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को ही भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत क्यों हुई थी? क्योंकि नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस के अंदर में ही, दो हज़ार पच्चीस नहीं, नौ अगस्त उन्नीस सौ पच्चीस के अंदर में ही लखनऊ के काकोरी ट्रेन डकैती हुआ था। लखनऊ के अंदर में काकोरी ट्रेन डकैती हुआ था। इसको अंग्रेजों ने काकोरी ट्रेन डकैती नाम दिया था। लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार ने, कौन? यूपी गवर्नमेंट ने इस जो काकोरी ट्रेन डकैती है इसका नाम बदल दिया है, इसका नाम अब रख दिया है क्या, तो Kakori train action, Kakori train action नाम रख दिया है यूपी गवर्नमेंट ने। डकैती वकैती नहीं कहा जाएगा इसको, अब इसको कहा जाएगा Kakori train action. UP government ने नया नया नाम रख दिया है काकोरी ट्रेन एक्शन। इसी दिन, इसी दिन जब 9 अगस्त 1942 के दिन में जो है इस, इसकी शुरुआत होनी थी अगले दिन, तो 8 अगस्त को, कब, 8 अगस्त 1942 के दिन में ही रात के 12 बजे महत्वपूर्ण नेताओं को जो है बंद कर दिया गया जेल में। और कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, तो ऑपरेशन जीरो आवर। कौन सा ऑपरेशन जीरो आवर की शुरुआत की गई थी 8 अगस्त 1942 की रात में, और महत्वपूर्ण नेताओं को जो है जेल के अंदर में बंद कर दिया गया था। अब देखें जो महत्वपूर्ण घटनाएं रही हैं आधुनिक इतिहास की, जो महत्वपूर्ण घटनाएं रही हैं वो कौन सी रही हैं। 1905 के अंदर में, कब, 1905 के अंदर में बंगाल विभाजन हुआ था। बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो 1905 के अंदर में बंगाल का विभाजन हुआ था। और किसके समय में हुआ था, तो कर्जन के समय में हुआ था। इसके बाद इसी के विरुद्ध स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। कब, सात अगस्त, सात अगस्त 1905 के अंदर में स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। क्यों? क्योंकि 1905 में बंगाल विभाजन कर दिया था कर्जन के समय में। 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई और कहाँ से हुई, तो टाउन हॉल कोलकाता से शुरू हुई। टाउन हॉल कोलकाता से जो है वो स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई थी। कहाँ से? टाउन हॉल कोलकाता से। बंगाल विभाजन के बाद जो स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत हुई वो कहाँ से हुई, तो टाउन हॉल कोलकाता से हुई थी। तो फिर से 1905 के अंदर में बंगाल विभाजन कर्जन ने कर दिया था, जिसके कारण से स्वदेशी आंदोलन 7 अगस्त 1905 को हुआ और इसकी शुरुआत टाउन हॉल कोलकाता से हुई थी। 1919 में, 1919 में 13 अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था अमृतसर के अंदर में। अमृतसर के अंदर में 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जिसमें कई सारे निर्दोष लोगों को जनरल डायर ने जो है मरवा दिया था। तो 13 अप्रैल 1919, 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। इसके अगले साल 1920 को असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन जो है गांधी जी के द्वारा चलाया गया था। कब? 1920 के अंदर में असहयोग आंदोलन चलाया गया था गांधी जी के द्वारा। और जब 1922 में एक बहुत बड़ा कांड हो गया, जिसको बोलते हैं 1922 के अंदर में चौरी चौरा कांड हो गया था, गोरखपुर में होता है। चौरी चौरा कांड कहाँ से संबंधित है? तो गोरख गोरखपुर उत्तर प्रदेश संबंधित है। तो गोरखपुर उत्तर प्रदेश में जब चौरी चौरा कांड 1922 में हो गया, तो इससे विक्षिप्त होकर के गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को जो है क्रॉस कर दिया। कहा अब हम असहयोग आंदोलन को नहीं चलाएंगे क्योंकि हम हिंसा नहीं चाहते हैं। तो 1920 में असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी, लेकिन 1922 में चौरी चौरा कांड गोरखपुर के अंदर में हो गया था, इसलिए असहयोग आंदोलन को जो है वो क्विट कर दिया गया, छोड़ दिया गया। 1925 में 9 अगस्त 1925 के अंदर में लखनऊ में, कहाँ पे? लखनऊ में काकोरी ट्रेन एक्शन किया गया था, जो क्रांतिकारी अश, अशफाकुल्ला खां हो गए, राम प्रसाद बिस्मिल साहब हो गए, तो इन सब के द्वारा 10 लोग उसमें थे, कितने 10 लोग उसमें थे, उन लोगों ने मिल करके लखनऊ के अंदर में जो है काकोरी ट्रेन एक्शन को अंजाम दिया था। अब इसको काकोरी ट्रेन डकैती नहीं कहा जाएगा, अब इसको कहा जाएगा काकोरी ट्रेन एक्शन। किसके, किसने किया इसको? यूपी गवर्नमेंट ने कहा है कि अब काकोरी ट्रेन डकैती नाम नहीं कहा जाएगा, काकोरी ट्रेन एक्शन नाम कहा जाएगा।
हाँ।
उन्नीस सौ उनतीस में, कब? उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन हुआ था। क्या हुआ था? लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में। इसकी अध्यक्षता की थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर का अधिवेशन किया था, जिसमें किस चीज़ की मांग रखी गई थी? पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। पूर्ण स्वराज की मांग किसमें रखी गई थी? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ तीस के अंदर में बारह मार्च से छः अप्रैल, कब? छः, बारह मार्च से छः अप्रैल तक। उन्नीस सौ तीस के अंदर में बारह मार्च से छः अप्रैल के अंदर में दांडी मार्च चला था। दांडी मार्च, जिसमें महात्मा गांधी के फॉलोअर ने उनके साथ जो है दांडी मार्च किया था। तो उन्नीस सौ तीस के अंदर में बारह मार्च से छः अप्रैल के बीच में दांडी मार्च चला था, जिसमें उसके बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत भी उन्नीस सौ तीस में हो गई थी आफ्टर कंप्लीटिंग दांडी मार्च। तो उन्नीस सौ तीस के अंदर में बारह मार्च से छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस के बीच में दांडी मार्च शुरू हुआ था, जिसके बाद से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन भी उन्नीस सौ तीस के अंदर में शुरू हो गया था। फिर उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर में, कब? उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर में पूना पैक्ट हुआ था। उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर में पूना पैक्ट हुआ था। किसके बीच में होता? तो गांधी और अंबेडकर, महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर, अंबेडकर जी के बीच में उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर में पूना पैक्ट हुआ था। और कहाँ पर? यरवदा जेल में होता है। यरवदा जेल में जो है महात्मा गांधी और अंबेडकर साहब के बीच में क्या हुआ था? पूना पैक्ट हुआ था यरवदा जेल के अंदर में। उन्नीस सौ बत्तीस में पूना पैक्ट गांधी जी अंबेडकर के मध्य यरवदा जेल में हुआ था। फिर उन्नीस सौ बयालीस में, उन्नीस सौ बयालीस में भारत में आता है क्रिप्स प्रस्ताव। क्या आता है? उन्नीस सौ बयालीस में भारत में आता है क्रिप्स प्रस्ताव, और इसी के परिणाम स्वरूप, क्रिप्स प्रस्ताव के परिणाम स्वरूप ही जो है BharatChhodoAndolan की शुरुआत हुई थी। तो कथन अगर आ जाए कि BharatChhodoAndolan की शुरुआत उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी और फिर उसका कारण दे दे क्योंकि क्रिप्स प्रस्ताव उन्नीस सौ बयालीस में आया था, तो इसका आंसर होगा कथन भी सही है और उसकी व्याख्या यानी कारण भी सही है, और कथन का सही व्याख्या कारण करता है। कारण ये था क्रिप्स प्रस्ताव आया और परिणाम ये हुआ कि BharatChhodoAndolan शुरू हुआ।
तो ये है इस प्रश्न की व्याख्या। तो यहाँ पर देखें, स्वदेशी <clears throat> अगस्त क्रांति दिवस, पहली बात तो अगस्त क्रांति दिवस कब मनाते हैं? तो 8 अगस्त को। कब? 8 अगस्त को अगस्त क्रांति दिवस मनाते हैं हर साल। ये संबंधित किससे है? तो ये BharatChhodoAndolan, QuitIndiaMovement संबंधित है। ये 8 अगस्त 1942 को जो है बॉम्बे के ग्वालियर, ग्वालियर टैंक के पास जो है इस चीज़ का निर्णय लिया गया था कि BharatChhodoAndolan की हम शुरुआत करेंगे। 9 अगस्त 1942 में जब जो है इसको अंजाम देना था तो 8 अगस्त के रात 12 बजे ही ऑपरेशन ज़ीरो आवर, क्या ऑपरेशन ज़ीरो आवर, क्या ऑपरेशन ज़ीरो आवर की शुरुआत कर दी गई थी 8 अगस्त 1942 की रात की आधी रात में ही 12 बजे, और महत्वपूर्ण नेताओं को जेल के अंदर में डाल दिया गया था। उसके बाद जो है BharatChhodoAndolan जो है वो तीव्र हो गया। तो इसकी शुरुआत 8 अगस्त को जो है नींव पड़ी थी 1942 को, कहाँ पे? बॉम्बे के ग्वालियर टैंक के पास। लेकिन BharatChhodoAndolan की शुरुआत कब हुई, यानी कब से वो लागू हुआ? तो वो लागू हुआ 9 अगस्त 1942 से। क्यों 9 अगस्त को? क्योंकि 9 अगस्त के दिन में ही, 9 अगस्त के दिन में ही उन्नीस सौ, 1932 के दिन में, कब? 1925 के दिन में, 9 अगस्त 1925 के दिन में ही हुआ था काकोरी ट्रेन एक्शन। तो इसकी याद में ही 9 अगस्त 1942 को जो है BharatChhodoAndolan की शुरुआत की गई थी। तो ये है ये प्रश्न और इस प्रश्न की व्याख्या। होप you like it. इस प्रकार के प्रश्न एमसीक्यू टाइप के जो हैं और उसकी व्याख्या के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। नमस्कार, जय हिंद।